Hello everyone, welcome to Vedemy. और आज हम पढ़ेंगे ट्रांसपोर्टेशंस ऑफ द CO2। इससे पहले हमने ट्रांसपोर्टेशन ऑफ O2 की डिटेल में स्टडी करी करी थी और आज हमें पढ़ना है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ CO2 और जो भी हमारे PYQs रहेंगे वो सारे आज हम रिजॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ CO2 ट्रांसपोर्टेशन की। अगर आपको लास्ट लेक्चर में एक चीज़ याद हो, मैंने आपको बताया था कि जब भी हम O2 ट्रांसपोर्टेशन की बात करते थे तो वहाँ पर मेजर जो हीरो था, जो वहाँ का हीरो था वो था हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन यहाँ पर भी एज अ हीरो ही काम करता है। यहाँ पर वो जितना भी CO2 है, जो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ CO2 है, वो ट्रांसपोर्ट किया जाता है आपके हीमोग्लोबिन के साथ। तो मैं आपको अब बताती हूँ कि there are three way in which CO2 is transported in blood stream. पहला है आपका डिसॉल्व, सेकंड है आपका carb amino compound and third है आपका बाइकार्बोनेट फॉर्मेशन। तो एक तो आप समझ गए डिसॉल्व कि सिंपली डिसॉल्व हो जाएगा। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर अगर आप इसका परसेंटेज देखें डिसॉल्व ऑक्सीजन का, वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है कंपेयर टू जितना हमारा ऑक्सीजन था। ऑक्सीजन में कितना था, 1.5% था, लेकिन अभी मैं आपको बताऊंगी जो हमारा CO2 है वो 7% तक ट्रांसपोर्ट किया जाता है डिसॉल्व फॉर्म में, क्योंकि, क्योंकि इसकी सॉल्युबिलिटी जो है वो ऑक्सीजन के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है प्लाज्मा। तो थ्री टाइप से ट्रांसपोर्टेशन होगा, एक तो डिसॉल्व ऑक्सीजन हो गया, फिर आपका कार्ब अमीनो कंपाउंड हो गया एंड नेक्स्ट आपका हो गया बाइकार्बोनेट। तो अगर आप डिसॉल्व ऑक्सीजन CO2 की बात करें तो 7% ऑफ द कार्बन डाइऑक्साइड जो डिसॉल्व होके ब्लड प्लाज्मा के थ्रू टिश्यू के टिश्यू से सीधा ब्लड प्लाज्मा में आएगी, प्लाज्मा में डिसॉल्व होगी और डिसॉल्व होने के बाद ये आपकी पल्मोनरी में आएगी, हार्ट में आएगी, <coughs> सॉरी पल्मोनरी में, और पल्मोनरी के थ्रू ये सीधा ही डिसॉल्व होके आपका डिफ्यूजन्स के थ्रू चला जाता है लंग्स में और लंग्स के थ्रू ये एटमॉस्फेयर में जाएगा। तो मतलब टिश्यू, टिश्यू के बाद आएगी आपकी पल्मोनरीज में, फिर पल्मोनरी मतलब कि आपकी वेन्स में आएगी, फिर वेन के बाद ये डिफ्यूज होके आपकी एल्वियोलाई में जाएगी, लंग्स में, और फिर आपका एटमॉस्फेयर में। अब क्या है, when the lung, when the blood reach the lungs, the dissolve oxygen diffuse into the alveoli air. तो यही चीज जो मैंने आपको पहले ही बता दी। अब सेकंड क्या है आपका है कार्ब अमीनो कंपाउंड। ये जो कार्ब अमीनो कंपाउंड अब ये कैसे बनते हैं, तो ये जो 23% ऑफ CO2 है ये आपके कार्ब अमाइनो मतलब अमाइनो एसिड्स जो होते हैं उनके साथ कंबाइंड होके, अमाइनो एसिड्स में हमें पता है एक पार्ट होता है हमारा अमीनो ग्रुप और दूसरा होता है एसिड ग्रुप। तो जो हमारा अमाइनो ग्रुप होता है उसी के साथ ये CO2 बाइंड करती है। अब कैसे बाइंड करती है वो मैं आपको बताऊंगी।
और <clears throat> ब्लड में बाइंड करती है और फॉर्म कर लेती है आपके कार्बामिनो कंपाउंड को। तो 23% ऐसे हमारी ट्रांसपोर्ट हो गई। बाकी का क्या होगा, जो हीमोग्लोबिन है वो prominently found in red blood cells, बिल्कुल। तो the major protein that bind to the CO2 वो क्या है आपका हीमोग्लोबिन है। अब <clears throat> CO2 जो है वो बाइंड करती है terminal amino acids in alpha chain and beta globular chain of the haemoglobin. जैसा कि हमने पहले ही पढ़ा है कि ये थी हमारी क्या पायरोल रिंग। जब बहुत सारी पायरोल रिंग इस तरीके से एक दूसरे के साथ अटैच्ड हुई थी तो बन रहा था हमारा क्या हीमोग्लोबिन। और यहाँ पर ऐसे ऐसे करके फोर हीमोग्लोबिन जब आपस में आके जुड़े थे मोनोमर, तब जाके उनने बनाया था एक टेट्रामर। तो ये थी हमारी ग्लोबिन चेन जिसमें अल्फा हो सकता है, बीटा हो सकता है, अल्फा एंड बीटा। और ये जो आपके अल्फा एंड बीटा होते हैं ये क्या है बेसिकली, ये अमाइनो एसिड्स हैं। जब अमाइनो एसिड्स ब्रांच फॉर्म करते हैं तब जाके आपका प्रोटीन का फॉर्मेशन बनता है। तो अगर हम सिंपल एक अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर देखें तो कुछ इस तरीके का होता है NH2। तो ये जो आपका NH वाला पोर्शन होता है यहीं पर ही आपका जो CO2 है वो बाइंड करेगा और ये कुछ ऐसे बना लेता है। और ये जो आपका यहाँ पे NH2 था ये बना लेगा ये वाला फॉर्म, और यहाँ से एक H जो है वो बाहर निकल आता है। और ये एक H प्लस आयन थे जो हमारा जो O2 था, जो जब उसको डिसोशिएट करा रहे थे कहाँ से, हीमोग्लोबिन से। तो ये कैसे होगी पूरी रिएक्शन, ये मैं अभी आपको दिखा दूंगी। फिर क्या है, this binding result carbamino haemoglobin, उसी के कंटिन्यूएशन में the formation of carbamino haemoglobin is greatly affected by, एक मिनट में इसको इरेज कर दूं, ठीक है। तो जब formation of carbamino haemoglobin is greatly affected by the partially pressure of CO2, ठीक है। तो ये CO2 का बिल्कुल अगर ज़्यादा प्रेशर होगा, पार्शियली प्रेशर या क्वांटिटी CO2 की ज़्यादा होगी तो ज़्यादा कार्बामिनो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होगा, कम होगी तो कम होगा। In a tissue capillaries with higher CO2 carbamino जो फॉर्मेशन है हीमोग्लोबिन फॉर्मेशन वो प्रमोटेड होगा। इन पल्मोनरी कैपिलरीज जहाँ पर पार्शियली प्रेशर ऑफ CO2 कम है, जहाँ पर CO2 का कंसंट्रेशन कम है, तो वहाँ पर ये इजीली डिटैच होगा from the haemoglobin and diffuse हो जाएगा इन एल्वियोलाई।
तो ये पूरा इसका रिएक्शन है, हीमोग्लोबिन और CO2 के साथ बाइंड करके अपना बना लेता है कार्बामिनो हीमोग्लोबिन। फिर नेक्स्ट है हमारा बाइकार्बोनेट। तो 70% of the CO2 is carried as a bicarbonate form. तो यही हमारा मेजोरिटी का फॉर्म है और यही हमारा हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड करके कैसे वो पूरी रिएक्शन होती है वो मुझे आपको बतानी है। CO2 in a capillary react with water to form the carbonic acid and uh, with the carbonic anhydrase. इसका मतलब ये है कि जैसे ये आपकी ब्लड कैपिलरी है, यहाँ पर आपकी प्रेजेंट है आरबीसी, ठीक है। तो क्या हुआ कि ये है आपका क्या, एल्वियोलाई है, अब यहाँ पर है आपका टिश्यू। तो CO2 सबसे पहले आपके प्लाज्मा में गई, डिसॉल्व फॉर्म में अब चली जाएगी। कुछ क्या होगा, यहाँ पर जो हीमोग्लोबिन है उसके साथ बाइंड होगी और कुछ इसी प्लाज्मा में CO2 यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, H2, और H2 के साथ रिएक्शन करके in the presence of carbonic anhydrase enzyme ये बनाती है आपका कार्बोनिक एसिड। अब ये जो कार्बोनिक एसिड है ये फर्दर ब्रेकडाउन हो जाते हैं आपके H plus आयन में एंड बाइकार्बोनेट्स में, और ये जो बाइकार्बोनेट हैं in a red blood cells ये बाहर आएंगे। अब जैसे यहाँ पर ही आपका क्या बन जाता है, कार्बोनिक एसिड बना, और ये जो कार्बोनिक एसिड था ये फर्दर डिवाइड हुआ H प्लस आयन में प्लस आपके बाइकार्बोनेट्स में। जब ये आपके बाइकार्बोनेट्स आयन बने तो ये बाइकार्बोनेट्स आयन, ये पूरा रिएक्शन आपका कहाँ हो रहा है, आरबीसी के अंदर हो रहा है। तो आरबीसी के अंदर ये जब सारा रिएक्शन हो रहा है तो ये आरबीसी से बाहर निकल आएंगे बाइकार बाइकार्बोनेट्स आयन इस तरीके से, और at the same time Cl ion जो रहते हैं, क्लोराइड आयन, वो आपके अंदर की तरफ जाते हैं बैलेंस करने के लिए। तो यही फिनोमिना हमारा कहलाता है क्लोराइड शिफ्ट। तो CO2 leave the tissue and carried as bicarbonate, मतलब ये जो CO2 है ये आपका बाहर आएगा बाइकार्बोनेट, और कहाँ आएगा, ये ब्लड प्लाज्मा में आ जाएगा। आरबीसी में पूरा ये बाइकार्बोनेट बनेगा और बाइकार्बोनेट आपके डिफ्यूज हो जाते हैं प्लाज्मा में, और एट द सेम टाइम आपका Cl चला जाएगा अंदर की तरफ, जिससे एक्सचेंज होता रहे और जो आपका मेंटेनेंस है वो बना रहे आयंस का। Pulmonary capillaries these reaction reserved, और CO2 जो है वो एक्सहेल करी जाती है, मतलब इस तरीके से छोड़ी जाएगी। Haemoglobin oxygen saturation influence by बिल्कुल CO2 ट्रांसपोर्टेशन, जिसे हेल्डानी इफेक्ट कहा जाता है। कहने का मतलब ये है, जब हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन की बाइंडिंग थी और H प्लस आयन ने उनकी बाइंडिंग को बिगाड़ा तो वो क्या था आपका, बोहर इफेक्ट था। लेकिन जब ऑक्सीजन आपका बाइंड करे हुआ है हीमोग्लोबिन बाइंड किया हुआ है ऑक्सीजन से और CO2 उसको फैक्टर अफेक्ट करेगी तो वो कहलाएगा हमारा कौन सा, Haldane effect. Deoxy haemoglobin bind more CO2, जो डीऑक्सी हीमोग्लोबिन है, डीऑक्सी मतलब हीमोग्लोबिन में ऑक्सीजन अभी नहीं बाइंड है, bind with more H CO2 and buffer H plus ion promoting CO2 conservation to the bicarbonate by the carbonic anhydrase. ये मैं आपको बताऊंगी, ये पूरी की पूरी रिएक्शन रिवर्सिबल रिएक्शन है। रिवर्सिबल कैसी रिएक्शन है कि CO2 जब H टू ओ के साथ बाइंड करेगा in the presence of carbonic anhydrase तो ये बनाएगा कार्बोनिक एसिड, और कार्बोनिक एसिड फर्दर डिवाइड होंगे H प्लस आयन में प्लस में आपके बाइकार्बोनेट में। कहाँ पे ये पूरी रिएक्शन हो रही है? आरबीसी के अंदर। अब ये जो बाइकार्बोनेट है ये डिफ्यूज होके आरबीसी के बाहर आ जाएंगे प्लाज्मा में और दौड़ते जाएंगे दौड़ते जाएंगे, जहां कहाँ तक दौड़ते जाएंगे, एल्वियोलाई के पास तक दौड़ते जाएंगे, क्योंकि अब एल्वियोलाई में ही, फिर जैसे ही एल्वियोलाई के करीब पहुंचते हैं तो ये बाइकार्बोनेट फिर से अंदर आते हैं आरबीसी के और रिवर्सिबल रिएक्शन चलेगी, फिर वहां पे H प्लस आयन के साथ ये कंबाइंड करके कार्बोनिक एसिड बनाएंगे, फिर भी ये डिवाइड होंगे H2O में और आपके CO2 में, और अगेन फिर आपकी CO2 डिफ्यूज होकर लंग्स के थ्रू एक्सहेल कर दी जाती है। तो ये एक डायग्राम है जिसमें मैंने आपको बताया है कि uptake of CO2 from tissue into blood capillaries कैसे होती है। तो सबसे पहले हम पार्शियल प्रेशर जानते हैं। अब यहाँ पर पार्शियल प्रेशर बात हो रही है CO2 की, तो मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं कि CO2 का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होता है टिश्यू में और एल्वियोलाई में CO2 का पार्शियल प्रेशर होता है बहुत कम। इसी वजह से हम CO2 को एक्सहेल कर पाते हैं एटमॉस्फेयर में, ठीक है। तो टिश्यू में जब ज़्यादा पार्शियल प्रेशर होगा तो डिफ्यूजन के थ्रू ये एल्वियोलाई में जाएंगे, उसके बाद एटमॉस्फेयर में और कम होता है, पॉइंट थ्री होता है, point three M M H G, तो इस वजह से ये इजीली डिफ्यूज आउट होती है। तो ये क्या है आपका, ये है आर्टियल ब्लड। जब ये आर्टरीज का ब्लड है तो ये क्या है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। जब ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है मतलब यहाँ पर CO2 का कॉन्सेंट्रेशन कम होगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में CO2 का कॉन्सेंट्रेशन होगा ज्यादा। तो क्या है, ये है आपका arterial blood. At the same time अगर आपको याद हो कि यहाँ पर पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 कितना था, 95 mmHg, अगर आपको याद आ रहा हो तो, ठीक है। और कितना है अभी, है 40 mmHg। और ये जो टिश्यू है यहाँ पर CO2 का कॉन्सेंट्रेशन है 46 mmHg, तो ये इजीली डिफ्यूज होके और ये जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है यहाँ पर CO2 का पार्शियल प्रेशर है 45 mmHg, तो ये इजीली यहाँ से यहाँ डिफ्यूज हो जाएगा। तो होगा क्या, ये 46 से आपका कहाँ पहुंच गया, 45 mmHg, डिफ्यूजन के थ्रू CO2 पहुंच गया इंटरस्टिशियल फ्लूइड में।
और ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड फिर फर्दर आपकी कैपिलरी में पहुंचेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर है 45 mmHg, यहाँ कितना है, यहाँ है 40 mmHg। तो ये 40 mmHg होने की वजह से ये चला गया यहाँ, और जब तक यहाँ का और यहाँ का प्रेशर सेम ना हो जाए तब तक डिफ्यूजन होता रहता है। तो आपने देखा जब आपका वीनस या डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का फॉर्मेशन हुआ तब जाके जो आपका प्रेशर है वो कितना हो गया, 40, 45 mmHg। तो ये चीज आपको याद रखनी है कि जो आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, जो आपका आर्टरी का ब्लड है, वहां पर जो प्रेशर रहेगा, पार्शियली प्रेशर आपका CO2 का, तो वहां पर 40 mmHg होगा, लेकिन जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वहां पर होगा 45 mmHg। तो इस तरीके से आप समझ गए कि डिफ्यूजन के थ्रू सेल से इंटरस्टिशियल फ्लूइड में आ गई, फिर इंटरस्टिशियल फ्लूइड से कहाँ पहुंच गई, हमारी वेसल्स में पहुंच गई, वेन्स में पहुंच गई CO2। अब ये क्या होगा, अब मान के चलो किडनी में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, अब उस डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कहाँ तक लेके आना है, लंग्स की तरफ लेके आना है। तो लंग्स में कैसे, मतलब कि कहने का मतलब ये है कि ब्लड में ये CO2 किस तरीके से जा रही है, ब्लड में CO2 किस तरीके से मूव कर रही है टुवर्ड्स लंग। तो ये वो ही बता रहा है कि uptake of the CO2 from the tissue into blood capillary, और ब्लड कैपिलरी में आप कैसा मूवमेंट होना है उसको समझने की कोशिश करिए। ये सेल था, सेल में कितना था, अब भी हमने देखा कि 45 mmHg। फिर उसके बाद ये जब हमारा पहुंचा ब्लड में तो डीऑक्सीजनेटेड इसने ब्लड बना लिया था। फिर उसके बाद जैसे ही ये आपका डिफ्यूजन के थ्रू आरबीसी में आया तो कैसे, यही मैं डायग्राम आपको दिखा रही थी, पहले आपका आएगा प्लाज्मा, डिफ्यूजन के थ्रू ये प्लाज्मा में है, फिर आरबीसी। आरबीसी में जब इसने H2O के साथ बाइंडिंग करी तो ये इसने क्या बनाया, कार्बोनिक एसिड बनाया। तो ये जो है दैट इज कार्बोनिक एसिड. और अब ये कार्बोनिक एसिड का किसकी प्रेजेंस में बढ़ा, कार्बोनिक एनहाइड्रेज की प्रेजेंस में। अब ये जो कार्बोनिक एसिड है ये फर्दर डिवाइड हो जाएगा आपका बाइकार्बोनेट्स में, ये है आपके बाइकार्बोनेट्स प्लस आपके H प्लस आयन में, ठीक है। तो ये आपके H प्लस आयन में हुए। अब इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर क्या है कि ये H प्लस आयन अभी कहाँ, टिश्यू के पास में जो ब्लड है, ये टिश्यू के पास वाला जो ब्लड है वहां पर H प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हो रही है। क्यों? क्योंकि CO2 यहाँ पर ज़्यादा है, बाइकार्बोनेट बना रही है H प्लस आयन। तो क्या होता है कि यही ब्यूटी है इन दोनों का, O2 and CO2 transportation का, कि अभी ऊपर से मतलब लंग से आपकी जो O2 है वो हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड करके उसको लेके आ रहे हैं कहाँ, टिश्यू तक। तो यहाँ पर भी ये मैं आपको एक एक्स्ट्रा पॉइंट बता रही हूँ, मतलब कंबाइंड करने के लिए, कि कुछ इस तरीके का है, क्योंकि ऑक्सीजन भी ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन का पार्शियली प्रेशर टिश्यू की तरफ कितना था, 40 mmHg था। जब ये 40 mmHg था तो क्या होगा, इसका लोडिंग यहाँ पे किया जाएगा O2 का, और आपका जो हीमोग्लोबिन है वो फ्री हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या O2 की जरूरत है। तो ये वाला हीमोग्लोबिन अब फ्री होगा और यही फ्री हीमोग्लोबिन बाइंड कर लिया जाता है H प्लस आयन से, तो आपका ये बन जाएगा, हीमोग्लोबिन बाइंड करेगा आपके H प्लस आयन से, तो आपका ये बन जाएगा H B H plus ion. बनेगा कि नहीं बनेगा? तो ये वो हीमोग्लोबिन होता है जो ऑक्सीजन को कैरी करके लाता है और ऑक्सीजन को यहीं छोड़ देता है और H प्लस आयन को बाइंड कर लेता है, ठीक है। तो ये एक तरीके से ये सारी रिएक्शन एक दूसरे के क्या है, इंटरकनेक्टेड है कि H प्लस आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा या H प्लस आयन होगा तभी जाके आपका जो CO2 है, जो O2 है, उसकी अनलोडिंग करी जाती है टिश्यू में। तो अब क्या ये हीमोग्लोबिन यहाँ पर बाइंड कर लिया H प्लस आयन में, तो ये तो ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं, हीमोग्लोबिन और H प्लस आयन आरबीसी के अंदर रहेंगे, haemoglobin and H plus ion हमेशा आरबीसी के अंदर रहेंगे, लेकिन जो आपका बाइकार्बोनेट है, जो आपकी आरबीसी की मेम्ब्रेन है, वो बाइकार्बोनेट को लेके ट्रांसपोर्टेड होती है, मतलब बाइकार्बोनेट इजीली वहां से डिफ्यूज आउट होते हैं। तो बाइकार्बोनेट आपके कहाँ आ जाएंगे, प्लाज्मा में आ जाएंगे। एट द सेम टाइम जो आपके Cl है, क्लोरीन है, वो प्लाज्मा से आपके चले जाएंगे आरबीसी में, और ये आपकी रिएक्शन कहलाती है क्लोराइड शिफ्ट। और ये बाइकार्बोनेट अब आ गए हैं प्लाज्मा में। अब होगा क्या, जैसे किडनी का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स तक आना है, तो जो आपके बाइकार्बोनेट है ये प्लाज्मा में दौड़ लगाएंगे और H प्लस आयन जो है वो हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड करे हैं और वो आरबीसी के अंदर है। तो ये देखिए कैसे चलेगा। ये आपका क्या है, आरबीसी है, यहाँ पर आपका ये हीमोग्लोबिन है जो H प्लस आयन है, और आपके जो बाइकार्बोनेट है SCO3 माइनस आयन, ये बाइकार्बोनेट आपके कहाँ पे है, बाहर है। तो इस तरीके से क्या करेंगे, ये दौड़ते जाएंगे, दौड़ते जाएंगे, दौड़ते जाएंगे, और अब इनको कहाँ जाना है, लंग्स तक जाना है, क्योंकि लंग्स ही एक ऐसी जगह है जहाँ से ये डिफ्यूज आउट करेंगे। और जैसे ही फिर ये लंग्स में पहुंचते हैं, तो अब मैं नेक्स्ट आपको दिखाती हूँ, अगर यहाँ पर उसका शायद कंबाइंड डायग्राम है या नहीं है, हम्म, नहीं है, ठीक है।
तो देखो ये फिर अगेन वही डायग्राम है कि अब हमने कहाँ तक पहुंच गए। अब हम जो हीम बाइकार्बोनेट है वो प्लाज्मा में, प्लाज्मा के थ्रू आ रहे हैं, और बाकी जो आपका H प्लस आयन है वो तो हीमोग्लोबिन से बाइंड है, मतलब वो आरबीसी के अंदर ही रहेगा। तो जैसे ही ये आए आपकी पल्मोनरी कैपिलरी में, तो अब पल्मोनरी कैपिलरी में CO2 का पार्शियल प्रेशर कितना है, 45 mmHg है। एल्वियोलाई में कितना है, 40 mmHg है। तो ये पूरा जो है डिफ्यूज होके बाहर निकल आएगा, लेकिन उसके पहले एक रिएक्शन होगी। वो रिएक्शन मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ डायग्राम के थ्रू। ये एक कॉमन डायग्राम है जिसमें केवल परसेंटेज ही है, इस डायग्राम के थ्रू मैं आपको समझा देती हूँ, ठीक है। तो CO2 सबसे पहले टिश्यू से कहाँ आया आपका, इंटरस्टिशियल फ्लूइड में, फिर आपका आया सिस्टमेटिक कैपिलरी में, मतलब जहां पर आपकी CO2 का कॉन्सेंट्रेशन कम था। फिर ये गया आपका कहाँ, आरबीसी में। आरबीसी में आपका जो CO2 है, कुछ CO2 बाइंड करा कहाँ आपका, हीमोग्लोबिन में। तो हीमोग्लोबिन की भी कौन सी, ग्लोबिन चैन में। कैसे, जैसे ये आपका एक सिंपल अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर है, तो ये कहाँ बाइंड करेगा, ये बाइंड करेगा आपका, यहाँ बता दे रही हूँ, ये आपका OH एज इट इज रहेगा, H जो आपका अमाइनो ग्रुप होता है ये यहाँ पे, और COOH इस तरीके से ये जो है बाइंड करता है, और एक H इसके साथ अटैच हुआ और एक H प्लस आयन बाहर निकल आते हैं, और यही H प्लस आयन यहाँ पर जो है इस तरीके से फ्री रहते हैं और हीमोग्लोबिन के साथ ये यहाँ से बाइंड करेंगे। तो कुछ H प्लस आयन आपके आएंगे हीमोग्लोबिन में जो कार्ब अमीनो ग्रुप बना है वहां से, प्लस में सेकंड क्या रिएक्शन होगी, इससे कितना 23% होता है ट्रांसपोर्टेशन, बाकी का जो 70% है वो बाइकार्बोनेट से होगा। तो कैसे होगा, H2O carbon dioxide bind करती है H2O के साथ, कार्बोनिक एनहाइड्रेज की प्रेजेंस में बाइकार्बोनेट बनाएगी, H प्लस आयन अगेन फ्री होंगे, तो कुछ H प्लस आयन ये और इसके भी H प्लस आयन ये, तो ये आपकी आरबीसी में कॉन्सेंट्रेशन H प्लस आयन का ज़्यादा होता है टिश्यू वाले एरिया में, इसी वजह से जो ऑक्सीजन है वो इजीली रिलीज आउट होती है। अब क्या होगा कि ये H प्लस आयन जो है, अब इन नई ऑक्सीजन को, ये अब ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन, अब मैंने लास्ट स्लाइड में भी आपको बताया था, ये वाला यहीं पे ही क्या होगा, अब ये O2 को रिलीज कराएगा और खुद बाइंड कर जाएगा। तो अभी आप यहाँ तक समझे कि ये बाइकार्बोनेट जो थे बन गए। अब नेक्स्ट स्लाइड पे जाते हैं।
अब ये जो बाइकार्बोनेट है ये आपके डिफ्यूज होके आ गए प्लाज्मा में। जब ये प्लाज्मा में यहाँ पर आ गए, अब ये एल्वियोलाई की सिचुएशन चल रही है क्योंकि वहां से हम कहाँ तक लेके आ गए थे, आरबी टिश्यू से आरबीसी में आ गया था, पूरी रिएक्शन हो गई, बाइकार्बोनेट्स आपके बन गए। अब जब आपके ये बाइकार्बोनेट्स बन जाते हैं तो ये डिफ्यूज होके आ जाते हैं प्लाज्मा में। अब प्लाज्मा में आने के बाद ये अब कहाँ पहुंच गए, जहाँ पे लंग्स, जहाँ पे एल्वियोलाई है। तो अब इनको वापस आरबीसी में आना पड़ेगा और CO2 बनाना होगा, क्योंकि बाइकार्बोनेट तो आप नोज से एक्सहेल नहीं करते, आप एक्सहेल करते हैं CO2 ही। तो ये बाइकार्बोनेट फिर फिर से डिफ्यूज होंगे आपके आरबीसी में, वहां पर ये H plus ion के साथ मिलकर बनाएंगे क्या, आपका कार्बोनिक एसिड। अब क्यों यहाँ पे ऐसा होगा, क्योंकि अब एल्वियोलाई के पास की स्टेज है, मतलब एल्वियोलाई में हाई कॉन्सेंट्रेशन है आपके O2 का एंड लो कॉन्सेंट्रेशन है आपके CO2 का। तो हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ O2 या पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 जो है 100 mmHg होने की वजह से ये जो O2 है ये H plus ion को भगा देती है और खुद बाइंड हो जाती है। तो हमें तो जरूरत भी थी H plus ion को, क्योंकि CO2 को अब हमें रिलीज करना है, बाइकार्बोनेट से कार्बोनिक एसिड बनाना है। तो ये यहाँ पर यही वाले H plus ion release होके बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन करके आपका बना लेते हैं कार्बोनिक एसिड। और ये जो कार्बोनिक एसिड है, एंजाइम कौन सा रहेगा, कार्बोनिक एनहाइड्रेज, उसकी प्रेजेंस में H2 और CO2 बनाते हैं। और अब ये CO2 आपकी RBC से निकलते हुए प्लाज्मा में जाएगी, प्लाज्मा से निकलते हुए आपकी एल्वियोलाई में जाएगी और एल्वियोलाई से निकलते हुए आपकी चली जाती है एटमॉस्फेयर में। तो एल्वियोलाई में कितना होता है, 40 mmHg, और यहाँ पर होता है 45 mmHg CO2 का पार्शियल प्रेशर। तो इस तरीके से ये पूरा डिफ्यूजन चल रहा है। तो अब आपको शायद एक कंबाइंड मैकेनिज्म समझ में आई होगी कि किस तरीके से कहाँ ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड करती है, H plus ion को हटाती है, और किस एरिया में CO2 haemoglobin के साथ बाइंड करती है और ऑक्सीजन को रिमूव करती है। तो जहां पर हम टिश्यू की बात करेंगे, जहां पर हम टिश्यू की बात करेंगे जब ऑक्सीजन को लेके आ रहे हैं और टिश्यू तक छोड़ना है, ऑब्वियस सी बात है उस स्टेज में हीमोग्लोबिन टिश्यू को डिसोशिएट करेगा, at the same time bind करेगा H plus ion से, प्लस में CO2 से भी। और जब हम एल्वियोलाई की बात करेंगे तो वहां पर हमें क्या रिलीज करनी है, CO2, तो वहां पर हीमोग्लोबिन बाइंड कर जाएगा ऑक्सीजन से और CO2 को जो है वो रिलीज कर देगा, और ये H plus ion को भी रिलीज कर देगा, जिससे H plus ion easily आपका बाइकार्बोनेट के साथ मिलके कार्बोनिक एसिड बना दे, फिर H2 और CO2 में डिवाइड हो जाए और ये CO2 जो है वो एक्सहेल कर दें।
तो यहाँ पर मैंने एक ब्रेकिंग पॉइंट के बारे में भी लिखा है, जो CO2 ट्रांसपोर्टेशन, एक्चुअली ये CO2 ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड नहीं है, ये एक अलग ही एस्पेक्ट है पल्मोनरी वेंटिलेशन का, तो ये हटा दो, ये हेडिंग जो है थोड़ी सी गड़बड़ है, ठीक है। तो ब्रेकिंग पॉइंट क्या होता है, जैसे आप कभी फोर्सफुली, कभी ऐसा सोचते हैं ना कि मैं कितने सेकंड्स तक जो है इनहेलेशन या एक्सहेलेशन को रोक सकता हूँ, मैं कितने सेकंड्स तक अपनी एयर के छोड़ना या फिर एयर को लेने के लिए रोक सकता हूँ, तो वो ही बेसिकली आपका ब्रेकिंग पॉइंट होता है। तो क्या होता है, in the context of respiratory system typically refer to the point at which individual can no longer sustain their level of respiratory efforts and is forced to take a breath. इसका मतलब ये है कि जैसे मैंने सोचा कि मैं कितने सेकंड्स तक बिना सांस के रह सकता हूँ, बिना एक्सहेल करे या इनहेल करे, तो एक ऐसा पॉइंट आएगा कि स्टार्टिंग में आप 10 से 15 सेकंड्स, अब जैसे मैं अपनी बात कर रही हूँ, हो सकता है आप लोग ज़्यादा ही अच्छे हो, तो जैसे मैं अगर सोचूं कि चलो ठीक है मैं कितने सेकंड्स तक अपनी जो ट्रांसपोर्टेशंस हैं उनको रोक सकती हूँ, तो जैसे मैंने देखा कि 15 सेकंड, 20 सेकंड, 30 सेकंड, और एक पॉइंट ऐसा आएगा जब मैं रेजिस्ट नहीं कर पाऊंगी, जब मुझे ऐसा लगेगा कि मैं जल्दी से इनहेल कर ही लूँ ऑक्सीजन, तो वो ही जो पॉइंट होता है वो होता है हमारा ब्रेकिंग पॉइंट। अब ये जो पॉइंट है ये एसोसिएट होता है strong urge to breathe due to accumulation of the CO2 or carbon dioxide in the blood rather than the lacking of oxygen. इस शब्द का या इस सेंटेंस का मतलब ये है कि जो ये पॉइंट होता है ये एसोसिएट होता है, मतलब कैसे कि जैसे हमने 30 सेकंड तक ना इंस्पिरेशन करा ना एक्सपिरेशन करा, तो जो टिश्यू है, टिश्यू तो प्रॉपर काम कर रहे हैं, टिश्यू तो ऐसे नहीं है कि भाई आप भले इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन ना करें तो ऐसा थोड़ी ना है कि ब्लड काम करना, हार्ट काम करना बंद कर देगा, कि लीवर काम करना बंद कर देगा, तो ऑर्गन तो आपके प्रॉपर काम कर रहे हैं। जब आपके ऑर्गन काम कर रहे हैं तो ऑब्वियस है ये CO2 का जनरेशन करेंगे, क्योंकि ये मेटाबॉलिक रिएक्शन तो कंटिन्यू कर रहे हैं। तो जब CO2 का एक्यूमुलेशन होगा ज़्यादा तो आपको वो जो इरिटेशन होता है वो CO2 के एक्यूमुलेशन से होता है rather than lacking of oxygen, क्योंकि टिश्यू के अंदर ऑक्सीजन भले नहीं पहुंच पा रही लेकिन CO2 इतनी ज़्यादा एक्यूमुलेट हो गई है कि अब ये लग रहा है कि कब छोड़ी जाए CO2, है ना। तो वही पॉइंट यहाँ पे लिखा है कि ये जो ब्रांच है ये CO2 एक्यूमुलेशन से ज़्यादा एसोसिएट होता है rather than O2 lacking. O2 lacking भी इसका फैक्टर अफेक्टिंग है, लेकिन अगर आप वेटेज की बात करें तो CO2 एक्यूमुलेशन ज़्यादा जो है वो इस पॉइंट का फैक्टर है। तो ये दोनों ही फैक्टर होते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंस है। ब्रांचिंग पॉइंट्स का बस इतना ही था जो मैं बताना चाह रही थी। अब चलो ज़रा ये क्वेश्चन सॉल्व कर लो।
ये जो क्वेश्चन है ईयर 2023 का है, लेटेस्ट ही क्वेश्चन है, जिसमें हमें सारी करेक्ट स्टेटमेंट के बारे में पता करना है। तो एक बार आराम से, अगर थोड़ा सा टाइम भी लग रहा है तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो को पॉज करके और खुद से एक बार ये क्वेश्चन जो है सॉल्व करने की कोशिश करिए। ठीक है, तो अब मैं भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करती हूँ। The following statement suggest the change in respiratory ventilation and the mechanism of these changes when a normal human subject is allowed to inhale air containing differences oxygen content. तो ठीक है, पल्मोनरी वेंटिलेशन की बात कर रहे थे, सीधा ऑप्शन पे आए। स्टेटमेंट जो है बस हमें इन स्टेटमेंट में से क्या करेक्ट है इनकरेक्ट है वो पता करना है। जो हमारा क्वेश्चन है उसमें ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है जो हमारे ज़्यादा काम में आए। तो पहला क्या है, ventilation is markedly increase when CO2 या partial pressure of the CO2 of the inspire, uh, air is less than 60 mmHg। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है जो मैंने अभी आपको बताया कि जो वेंटिलेशन है, स्पेशली ये इंस्पिरेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है, इंस्पिरेशन की ये बात कर रहे हैं कि जब आपका पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 60 mmHg से कम हो तो जो आपका वेंटिलेशन है specially in terms of inhalation वो इंक्रीज होगा। तो ये स्टेटमेंट एकदम सही है क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जब पार्शियल प्रेशर आपका 40 mmHg होगा तो आप इन्वायरमेंट से सीधा जो ऑक्सीजन है उसको इनहेल कर सकते हैं, क्योंकि इन्वायरमेंट में कितना, अगर 100 mm, जैसे एल्वियोलाई में 100 mmHg है, फिर उसके बाद जो आपकी कैपिलरीज थी उसमें 40 mmHg है, तो डिफ्यूज़न हो रहा था, तो डिफ्यूज़न होगा तो फिर कैपिल एल्वियोलाई का 40 mmHg होगा, फिर इन्वायरमेंट से आएगी। तो अगर आपका बिल्कुल पार्शियली प्रेशर O2 का कम है तो मतलब ऑक्सीजन कम है, अब हमें ऑक्सीजन को इनहेल करने की ज़रूरत है, तो बिल्कुल ये वेंटिलेशन को बढ़ाएगा। तो ये स्टेटमेंट एकदम सही है। नेक्स्ट क्या है, the ventilation is 6 litre per minute when the partial pressure of the oxygen of the uh, in the of the inspired air is about 150 mmHg। तो मैंने आपको बताया था जो कार्डियक आउटपुट है वो कितना था हमारा, 5 लीटर था, लेकिन ये बात कर रहे हैं 6 लीटर पर मिनट, मतलब ये बात हो रही है ड्यूरिंग एक्सरसाइज की। तो इस सिचुएशन में क्या होगा कि बिल्कुल जो हमारा आ, क्या कहते हैं, जब हमारा पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 जो है इंस्पायर्ड एयर 150 mmHg होगा, तो ये जो स्टेटमेंट है ये एकदम सही है कि जब ventilation is 6 litre per minute when the partial pressure of the inspired air is 150, मतलब कि नॉर्मल सिचुएशन में आपका 100 mmHg and 5 litre per minute volume था, ड्यूरिंग क्रिटिकल एक्सरसाइज सिचुएशन में ये 6 लीटर होगा तो आपका जो पार्शियल प्रेशर है वो भी इंक्रीज होगा। Ventilation is slightly increased when the partial pressure of the inspired air is more than 60 mmHg. Actually ये जो स्टेटमेंट है ये जनरल सिचुएशन का नहीं है, ठीक है। जनरल सिचुएशन में हम क्या पढ़ते हैं कि जैसे ही हमारा पार्शियल प्रेशर 60 के आगे होगा तो वेंटिलेशन नॉर्मल रहता है, इंक्रीज नहीं होता। लेकिन जब अगेन ड्यूरिंग एक्सरसाइज की आप बात करेंगे तो पार्शियल प्रेशर 60 है, 100 तो हुआ नहीं है। अगर ये 100 होता तो नहीं इंक्रीज होता, लेकिन ऑल्दो अभी ये 60 mmHg है तो वेंटिलेशन जो है वो बिल्कुल स्लाइटली इंक्रीज होगा। डी क्या है, increase in ventilation due to lower partial pressure in inspiration causes by the higher alveoli partial pressure of CO2। तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक लाइन एकदम सही है कि वेंटिलेशन तब इंक्रीज होगा जब पार्शियल प्रेशर कम होगा, एकदम बात है पार्शियल प्रेशर ऑफ O2, क्योंकि पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 कम है तो मतलब हमें इनहेलेशन की जरूरत है तो वेंटिलेशन बिल्कुल इंक्रीज होगा। लेकिन उसकी वजह से जो है क्या लिख रहे हैं, कॉजेज हायर एल्वियोलाई CO2, नहीं ऐसा नहीं होता। जरूरी नहीं कि पार्शियली प्रेशर आपका O2 का कम है तो CO2 का बढ़ जाएगा। जैसे अभी मैंने आपको ब्रेकिंग पॉइंट में बताया कि ब्रेकिंग पॉइंट में क्या था, अगर आप जबरदस्ती अपनी सांस को छोड़ के रखोगे तो हो, रोक के रखोगे तो होगा क्या कि आपके ब्लड में या फिर आपके टिश्यूज में CO2 का जनरेशन ज्यादा होगा। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि वहां पर ऑक्सीजन की भी लैकिंग बहुत कम होगी। हो सकता है कि हमने एकदम फोर्सफुली इनहेलेशन किया हो तो कुछ समय के लिए हमारी ऑक्सीजन का काम बन गया, लेकिन CO2 का तो ये थोड़े से इंडिपेंडेंट फैक्टर है। तो ये डी वाला जो है ऑप्शन गलत है। फिर नेक्स्ट क्या है, H plus ion concentration in the arterial blood is increased when the partial pressure of CO2 is inspired. ये तो एकदम ही गलत बात है क्योंकि जो H plus ion का concentration है वो डिपेंड करता है हमारा CO2 पे, क्योंकि जब मैंने आपको बताया था कि CO2 plus H2O आपस में रिएक्शन करके आपके बना रहे थे कार्बोनिक एसिड, और यही कार्बोनिक एसिड फर्दर डिवाइड हो रहा था आपके बाइकार्बोनेट में प्लस H plus आयन में।
तो ये जो सिचुएशन है ये पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 पे डिपेंड करती है, ना कि O2 पे। तो कौन कौन सा स्टेटमेंट सही हुआ अपना? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और ये वाला अपना गलत है, हाँ क्योंकि हायर वाला है, H प्लस साइन कॉन्सेंट्रेशन, हम्म ये भी। तो इस तरीके से आपका A B and C statement सही है। अब इसका आंसर देखते हैं। हाँ अच्छा ये कॉम्बिनेशन है, ठीक है, तो ये कॉम्बिनेशन थे और फिर आपका आंसर जो है वो फर्स्ट सही है और क्यों सही है ये उसके मैंने एक्सप्लेनेशन आपके पास लिख दिए हैं, तो आप देख सकते हैं। ज़रा इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करो। इसमें भी हमें करेक्ट स्टेटमेंट चूज करने हैं और ये ईयर 2022 का क्वेश्चन है। चलो अब मैं इसको पढ़ ले रही हूँ। A human subject that can voluntarily inhibit respiration for a time, but the subject feel irresistible urge to resume breathing after a while at a point which this is called branching point, जो मैंने आपको समझाया था। अब द कैरेक्टर पूछा गया है of the branching point are suggest in a following statement. तो हमें ब्रांचिंग पॉइंट जो मैंने आपको बताया है ये उसके कुछ जो है स्टेटमेंट है। तो क्या क्या है? पहला, the breaking point is shorter in a subject after removal of carotid body compare when to they have interact with carotid body. ये अनफॉर्चुनेटली गलत आंसर है। एंड सेकंड क्या है आपका? The breaking point is prolonged if the subject breathe 100% of the oxygen before they holding. देखो अब ये जो आपसे पूरा पूछा गया है ना, ये कुछ ऐसा सा क्वेश्चन है कि जिसे आप कॉमन सेंस के थ्रू भी सॉल्व कर सकते हैं। अब इसका बी स्टेटमेंट अगर आप देखेंगे तो क्या है, जो ब्रेकिंग पॉइंट है is prolonged if subject breathe 100% oxygen before breathing holding. इसका मतलब ये है कि अगर हमने फोर्सफुली इनहेल्ड किया और हमने इनहेल्ड करा फोर्सफुली तो क्या हुआ, मैक्सिमम जो ऑक्सीजन थी वो हमारी बॉडी में आई। जब हमारी बॉडी में मैक्सिमम ऑक्सीजन को ब्रीथ को हमने होल्ड किया तो जो हमारा ब्रेकिंग पॉइंट है हम उसको थोड़ा और बढ़ा सकते हैं, मतलब हम थोड़ा देर और रेजिस्ट कर सकते हैं वेंटिलेशन रिएक्शन के लिए, थोड़ा और रेजिस्ट कर सकते हैं इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन के लिए। तो ये वाला स्टेटमेंट तो सही है। When the subject hyper ventilated, ठीक है, uh, with the room air before the breath holding, the breaking point is delayed compare to, delayed मतलब प्रोलॉन्ग्ड एक ही बात है, compare the subject breathe normally before the breath holding. अब सेकंड जो आपका थर्ड है वो बेसिकली क्या कह रहा है कि अगर हमने हाइपर वेंटिलेट किया, हाइपर वेंटिलेशन मतलब क्या होता है, जल्दी जल्दी से एयर को लेना छोड़ना, एयर को लेना छोड़ना, ठीक है ना। तो अगर हम बहुत जल्दी इनहेलेशन आउट, इनहेलेशन एक्सहेलेशन कर रहे हैं, इनहेलेशन एक्सहेलेशन कर रहे हैं, तो उससे क्या होगा कि जो हमारी मैक्सिमम CO2 रहेगी टिश्यू से उसको हम एक्सहेल भी कर देंगे, और जबकि ब्रांचिंग पॉइंट जो है वो CO2 के एक्यूमुलेशन पे ही ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। अगर टिश्यू में CO2 का एक्यूमुलेशन ज़्यादा हुआ तो आपको ऐसे लगेगा कि कब हम ब्रांचिंग पॉइंट को ख़त्म करके कितने जल्दी इनहेल कर लें। लेकिन अगर आप मैक्सिमम CO2 को टिश्यू से निकाल देते हैं तो आप अपने ब्रांचिंग पॉइंट को डिले कर सकते हैं, थोड़ा और जो है इनहेलेशन और एक्सहेलेशन को रोक सकते हैं, पल्मोनरी रिएक्शन को रोक सकते हैं। तो बिल्कुल ये स्टेटमेंट एकदम सही है कि अगर आप हाइपर वेंटिलेट करते हैं एट द रूम टेम्परेचर, ये तो सजाने के लिए कह दिया गया है। तो इसमें क्या है, अगर आप सिंपल सी बात है, अगर आप हाइपर वेंटिलेट करते हैं तो CO2 को आप ज़्यादा से ज़्यादा रिमूव कर दिया है आपने, ऑक्सीजन को आपने कंज्यूम कर लिया है, तो उस पॉइंट पे भी आप ब्रांचिंग पॉइंट को डिलीट कर सकते हैं। डी क्या है, The breaking point can be reduced in a subject by making respiratory movements behind the closed glottis. नहीं, ऐसा नहीं है, किसी मूवमेंट पे डिपेंड नहीं करता, ये simply accumulation of CO2 and जो आपका O2 है उसकी रिलीजिंग, O2 को इनहेल करने और CO2 कितना एक्यूमुलेट हो गया है उस पर डिपेंड करता है। अब ई देखो, the breaking point is shorter when a subjective is told during breath holding that her his performance is very good compared to the situation when she is not told. इसका मतलब ये है कि अगर कोई सब्जेक्ट है वो ब्रांचिंग पॉइंट या फिर जो आपका इनहेलेशन एक्सहेलेशन को रोक के रखा है और उससे कहा जाए, उसको मोटिवेट किया जाए, तो उसका जो ब्रांचिंग पॉइंट है वो शॉर्टर हो जाएगा। तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। ये सब तो ऐसी सी सिचुएशन है कि आप किसी को चेयर कर रहे हैं, अरे अरे हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ये पूरा डिपेंड करता है आपके CO2 accumulation पे। जितना आपकी बॉडी में CO2 टिश्यू में एक्यूमुलेट होगा उतने जल्दी आपको इनहेलेशन करना पड़ेगा और CO2 को एक्सहेल करना पड़ेगा। तो इस तरीके से ऑप्शन बी एंड सी आपका करेक्ट आंसर है। तो ये बी और सी है और ये आपका एक्सप्लेनेशन है, तो आप इसको भी देख लेंगे। चलो ज़रा आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए।
ठीक है, करेक्ट आंसर देखना है। ठीक, तो क्या है, the respiration can be inhibited voluntary for a some time, the point H with the respiratory. अरे ये भी ब्रेकिंग पॉइंट का ही क्वेश्चन है, ठीक है, ये भी अपना ब्रेकिंग पॉइंट का है। तो हम देखते हैं, जैसे अगर आपको जे रिसेप्टर भी नहीं पता है, आपको रिफ्लेक्ट ऑपरेटर्स भी नहीं पता है, ऑपरेट्स भी नहीं पता है, लेकिन अगर आपको ये पता है कि राइजिंग इन एट्रियल मतलब CO2 का एक्यूमुलेशन आपकी रेस्पिरेटरी सेंटर को स्टिमुलेट करता है, at the same time O2 भी कम होती है, तो अगर आपको यही पता है कि जो ब्रेकिंग पॉइंट है उसमें केवल दो चीज़ें हैं, एक तो CO2 का एक्यूमुलेशन प्लस आपका O2 का कम होना, CO2 का ज़्यादा होना आपके आर्टियल ब्लड में, टिश्यूज में, तो उतने में ही आप इसको कर लेते, तो इसका आंसर सी और डी है। ये बहुत वैसे सिंपल से क्वेश्चन है, मैं ये मान के चल रही हूँ कि ये तो आप रिजॉल्व कर ही लेंगे। तो ये इसके एक्सप्लेनेशन भी है, आप देख सकते हैं। अब ये जो है ना, ये आपका फोर्थ क्वेश्चन है, ठीक है, इसको ज़रा सॉल्व करो। देखो ये जो क्वेश्चन है ना, ये ये मैं मान के चल रही हूँ कि आप लोग कर लेंगे ये क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन एक्चुअली है मिस मिक्स कंसेप्ट का। क्यों? क्योंकि इसमें थोड़ा सा इंफॉर्मेशन सर्कुलेटरी सिस्टम का दिया है, एक्सक्रीटरी सिस्टम का दिया है। ऑल्दो ये है भी ईयर 2011 का क्वेश्चन, तो उस समय तो ऐसा था कि थोड़े ठीक ठाक ही क्वेश्चन देते थे, मतलब बहुत एकदम लटकाने वाले क्वेश्चंस नहीं देते थे कि हम कर ही नहीं पा रहे हैं सॉल्व, है ना। लेकिन अगर बाई चांस आप इस क्वेश्चन को नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं तो आप ये मान के चलिए ना कि आपकी प्रिपरेशन बहुत एकदम गड़बड़ है, है ना। ऐसा नहीं कि मैं आपको डीमोरलाइज्ड करने के लिए कह रही हूँ, लेकिन थोड़ी सी दिक्कत है क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन क्या है, देखो एक ऑर्गेनिज्म है जिसमें सर्कुलेशन हो रहा है हार्ट के थ्रू, एक्सक्रीशन हो रहा है ग्रीन ग्लैंड के थ्रू, और सेवरल इसके पास अगर नर्वस सिस्टम की बात करें तो गैंग्लिया है एंड टेक्टाइल्स है, और जो बॉडी है लार्वा फॉर्म में दूसरे तरीके की थी और एडल्ट फॉर्म में दूसरे तरीके की थी। तो ये इंफॉर्मेशन आपके काम की थी। तो ये क्या था ना कि उनने बॉडी का पूरा सिस्टम बता दिया और पूछ लिया कि रेस्पिरेशन कैसे होता है। ये जो क्वेश्चन है ना, ये जाना चाहिए कंपैरेटिव फिजियोलॉजी में, जिसमें हम एनिमल्स के ऑर्गन का कंपैरिजन करते हैं कि रेस्पिरेशन के लिए जैसे पॉरीफेरा में क्या ऑर्गन है, फिर उसके बाद आप कहेंगे सीलेंट्रेट निडेरिया में क्या है, फिर उसके बाद एनिलिड्स में कैसा है, ऑर्थोपोड, मोलस्का, एकाइनोडर्मेटा, तो उस तरीके का है।
तो देखो ये जो है ना ग्रीन ग्लैंड, ये आपने बीएससी में पढ़ा होगा मेरे ख्याल से, या फिर ट्वेल्थ में भी आपने पढ़ा होगा कि जो ऑर्थोपोडा फाइलम है उसमें जो क्रस्टेशिया एक क्लास होती है, जो क्रस्टेशियन होते हैं, जो बेसिकली वाटर एनिमल होते हैं, ऐसे प्रॉन, कुछ कुछ ऐसे भी होंगे बच्चे जो खाते होंगे, तो जो प्रॉन होता है वो आपकी क्रस्टेशिया क्लास का होता है, क्रस्टेशियन होते हैं। और यही जो आपके क्रस्टेशियन होते हैं इनके लिए एक्सक्रीटरी ग्लैंड क्या होती है, ग्रीन ग्लैंड होती है। तो अगर आपको इतना ही पता है, और ये चीज़ आपको पता भी होनी चाहिए क्योंकि अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हो, कर ही चुके हैं, तो ग्रेजुएशन में ये बड़े अच्छे से टेक्सोनॉमी पढ़ाई जाती है। तो ये जो ग्रीन ग्लैंड है ये पाई जाती है हमारी क्रस्टेशियन में। तो क्रस्टेशियन कैसे, वाटर में रहने वाले एनिमल हैं, तो उनमें Respiratory System कैसे होगा? अब वाटर में रहने वाले एनिमल के पास ट्रैकिया तो होगा नहीं, लंग्स भी नहीं होंगे, या तो वो स्किन के थ्रू कर लेंगे या सिंपल बॉडी डिफ्यूजन के थ्रू कर लेंगे, गिल्स के थ्रू करेंगे। तो ऑप्शन क्या है, exchange of the oxygen and carbon dioxide through the extensive tracheal system, बिल्कुल गलत बात है। एक्सटेंसिव ट्रैकियल सिस्टम मतलब ट्रैकिया फिर लंग्स की बात हो रही है, तो नहीं होती। Gaseous exchange over thinner area by cuticle or by gill, ये तो एकदम ये सही आंसर है। क्यूटिकल मतलब स्किन, जो स्किन की ऊपरी सरफेस है उसके थ्रू होगा, या तो फिर आपकी गिल्स के थ्रू होगा। And efficient tracheal system, again वही बात आ गई, तो ये तो फिर आंसर गलत हो गया। A double transport system where the circulating, बिल्कुल गलत है, किसी तरीके का कोई सर्कुलेशन नहीं होता जो ऑक्सीजन को डिसॉल्व करे। फिर ये हमारी बात हो गई कि हमारे यहाँ ब्लड में ऑक्सीजन डिसॉल्व होती है, बाइंड होती है और फिर उसका डिफ्यूज़न होता है। तो बी इस तरीके से, मतलब ये जो सी वाला है ये ऑप्शन एकदम सही है। तो आप देख लीजिए, अगर बाई चांस आप नहीं कर पाए हैं तो थोड़ा सा और आपको बेसिक्स क्लियर करने की ज़रूरत है, और इसका आंसर भी जो है वो सी है। तो देखो इस तरीके से जो हमारी Respiratory Physiology थी वो भी हमने सारी कंप्लीट कर ली है। तो मैंने आपसे कहा था कि जो एनिमल फिजियोलॉजी के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे तो वो मैं सारे कवर कराऊंगी। तो शॉर्टिंग में हमने देखा था कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं या सबसे फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं नर्वस सिस्टम से, फिर था हमारा कार्डियोवास्कुलर सिस्टम और फिर था हमारा Respiratory System. तो जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक थे वो सारे आज हमारी इस वीडियो के साथ कवर हो गए हैं। बस दो टॉपिक और बचे हैं, एक तो एक्सक्रेटरी सिस्टम में यूरिन फॉर्मेशन है। तो यूरिन फॉर्मेशन में बेसिकली हम रीनल फंक्शंस कंटेंट की बात करते हैं, जैसे हमारा फिल्टरेशन है और फिर हमारा रीएब्जॉर्प्शन है, सिक्रेशन है, तो यही हमारा यूरिन पाथवे है, तो वो हमारा है जो एक क्लास में कंप्लीट हो जाएगा। Plus female reproductive cycle, reproductive system में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है फीमेल रिप्रोडक्टिव साइकिल से। तो ये दो और हमारे मतलब इंपॉर्टेंट टॉपिक हो चुके हैं, ये मीडियम इंपॉर्टेंट टॉपिक की कैटेगरी में, तो ये दोनों भी मैं आपके लिए कवर करा दूंगी। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि मैं सोच रही हूँ कि मैं आपको इम्यूनोलॉजी पढ़ा दूंगी। तो इम्यूनोलॉजी में भी जो जो हमारे इम्पोर्टेंट टॉपिक होंगे, जैसे इसकी हमने टोटल शायद थर्टीन टू फोर्टीन या फिफ्टीन कुछ वीडियोस होंगी, तो वो सारी, तो वैसे ही उसकी भी टेन या ट्वेल्व कुछ ऐसी वीडियोस होंगी, तो वो ऐसे ही हम पूरा एक एक करके जो हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट या मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक होगा उसको कवर करेंगे, प्लस में उसके पी वाई क्यू सॉल्व कराएंगे। तो अगर आपको इम्यूनोलॉजी पढ़नी है तो आप एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। जिस तरीके से आपके रिस्पॉन्सेज होंगे या आपका इंटरेस्ट होगा उस तरीके से हम इम्यूनोलॉजी के भी जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सबको पिकअप कर लेंगे। और बाकी ये जो दो टॉपिक हैं, एक तो female reproductive cycle and urine formation, ये सारे भी मैं आपको उसी के साथ कराती रहूँगी। तो एक टाइम हमारा एनिमल फिजियोलॉजी भी चलेगा और हमारा इम्यूनोलॉजी भी चलेगा, ठीक। और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सारी चीज़ों को आराम से पढ़ लो, रिवाइज करते चलो, रिकॉल करते चलो। और अगर कोई कन्फ्यूज़न हो रहा है तो टेलीग्राम चैनल तो है ही, उस पर मैसेज करके बता सकते हो, तो सॉल्व हो जाएगा। Thank you for the listening.